हेलो गाइस, मैं हूँ गायत्री। मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे मोमोज बिल्कुल मार्केट जैसे, मार्केट से भी अच्छा टेस्टी। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने लिया है पत्ता गोभी, इनको हमने धो के साफ़ करके एकदम बारीक चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का गाजर है। यहाँ पे हमने आधा शिमला मिर्च लिया है। आप जिस अकॉर्डिंग से बना रहे हैं उसी हिसाब से आप सब्ज़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे हमने लिया है थोड़ा सा हरी प्याज पत्ते, इनको हमने बारीक चॉप कर लिया है। थोड़ा आध, आधा इंच अदरक टुकड़ा, इनको बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तीन से चार हरी मिर्चें हैं, थोड़ा सा अदरक, थोड़ा सा लहसुन है, इन सबको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पे हमने लिया है एकदम मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज हमने छोटा लिया है इसलिए कि हमने हरी प्याज भी, हरी प्याज भी लिया है। इन सबको हमने बारीक चॉप करके रख लिया है। इधर रख दिया कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए। ऑयल हमारी गर्म हो चुकी है, इसमें हम ऐड कर देंगे लहसुन, अदरक। इन इन सबको हम थोड़ा भून लेंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे जो हमने प्याज कट करके रखा है इनको। प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। रेसिपी आप सबको कैसा लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो, ना लगी हो तो फिर भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इससे हमें पता चलता है कि आप सबको रेसिपी पसंद आई कि नहीं। हम और अच्छा बनाना, बनाने की कोशिश करेंगे, आप सब बताएँगे तो। यहाँ पे हमने लिया है पत्ता गोभी, जो हमने काट के रखा है, इनको हम ऐड कर देंगे। इन सबको हम भून लेंगे थोड़ा। जो हमने शिमला मिर्च काट के रखा है, इनको भी ऐड कर देंगे, साथ में गाजर। जो हमने हरी पत्ता लिया था प्याज का, इनको भी हम ऐड कर देंगे। इन सबको हम चला लेंगे। इस तरह से बनाते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। जिस तरह हम मार्केट से मोमोज लाते हैं ना, उससे भी ज़्यादा अच्छा बनता है। यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। हम ज़्यादा मसाले नहीं ऐड कर रहे हैं, बहुत ज़रा ज़रा सा ऐड कर रहे हैं। इन सबको हम मिक्स कर लेंगे और लो टू मीडियम पे इनको हम पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, फिफ्टी परसेंट ही पकाएंगे। यहाँ पे हमने लिया है मैदा, इन पे हम स्वाद थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और थोड़ी सी रिफाइंड ऑयल। नमक ध्यान से ऐड करें क्योंकि हमने स्टफिंग में भी नमक ऐड किया है। इन सबको मिक्स कर लेंगे और गूँथ गूँथ लेंगे आटा। जिस तरह हम रोटी का आटा गूँथते हैं उसी तरह हम गूँथ लेंगे, ज़्यादा ना टाइट ना ज़्यादा सॉफ्ट, मीडियम में जिस तरह हम रोटी का आटा गूँथते हैं उसी तरह से। कि जिस तरह हम मोमोज लाते हैं ना मार्केट से, उससे भी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। अगर इस तरह आप सब बनाएंगे, बिल्कुल जो बिगनर्स है वो भी बना लेंगे।
इनको हम चला लेंगे। साइड में हमने आटा भी गूँथ रहे हैं और इधर हमने स्टेपिंग भी रख दिया है पकने के लिए। इनको हम चलाते रहेंगे इसमें क्योंकि हमने पानी नहीं ऐड किया, जो इसमें पानी एब्जॉर्ब होता है वही उसी पानी से पक रहे हैं। तो इनको हम चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे जलने लगेंगे। इनको ढक के थोड़ी देर और हम पकाएँगे। तो हमारा आटा भी गूँथ गया है, इनको हम ढक के रख देंगे थोड़ी देर सेट होने के लिए। देखिए इनको हम ढक के रख देंगे, सेट हो जाएगा चार से पाँच मिनट साइड में। इधर हम चेक कर लेंगे हमारी स्टफिंग जल तो नहीं रही है, इनको हम चला लेंगे। ये फिफ्टी परसेंट कुक हो गई हैं तो इनको हम बंद कर देंगे गैस इसी पे। और इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। प्लेट में निकालेंगे तो इससे जल्दी ठंडा होगा। देखिए, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। साइड दो तीन मिनट हो चुके हैं तो हम आप मैदा चेक कर लेंगे जो हमने आटा लगा के रखा है इनको। इनको थोड़ी देर हाथों से मसल लेंगे और छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। जिस तरह हमें बनाना होगा उस तरह से हम छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। यहाँ हमने बहुत ज़्यादा छोटी नहीं, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, मीडियम साइज़ का हमने बनाया है। ये बिल्कुल इजी है बनाना, जो बिगनर्स होंगे वो भी बना लेंगे। अगर इस तरह से फॉलो करेंगे तो वो भी बना लेंगे। कोई इसमें झंझट, कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट से बन जाते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। रेसिपी कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इनको हाथों से इस तरह हम गोल कर लेंगे, चपटा करके इनको हम बेल लेंगे। ये का हम बेल के आपको सबको दिखाते हैं। बहुत टेस्टी बनते हैं। इसी तरह हम सारा बेल के और हम बना लेंगे फटाफट से। मोमोज किस किस को पसंद है आप सब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा प्लीज़। यहाँ हमने एक बेल लिया है, दूसरे भी हम बेल के दिखा रहे हैं आप सबको। ये बहुत ज़्यादा मोटी नहीं है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, एकदम जिस तरह से मार्केट वाले बनाते हैं उसी तरह से है, एकदम पतली सी। जितना पतली हो सके उतना पतली हम बेलेंगे। इसमें हम स्टफिंग भरेंगे, देखिए। यहाँ पे हमने दो चम्मच स्टफिंग लिया है। साइड साइड से पानी लगा लेंगे, इससे क्या होगा, हमारा ये मोमोज़ खुलेगा नहीं नहीं तो खुल जाएगा। हम दो तरह के आप सबको मोमोज बना के दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये बहुत आसानी से बन जाते हैं, कोई झंझट, कोई दिक्कत नहीं। एक तो बनाने में थोड़ा वो लगेगा और बनाने लगेंगे तो आप फटाफट से बना लेंगे। इसमें भी इसी तरह हम पानी लगा लेंगे साइड साइड से। ये देखिए, इनको हमने दूसरी तरह से बना के दिखा दिया है। दोनों बिल्कुल ईजी है, अब जिस जो आपको पसंद हो जिस तरह से, उस तरह से आप सब बना सकते हैं। बाकी इस इसी तरह हम सारा बना के रख लिए। इधर रख दिया हमने पानी, कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए और थाली में लगा लिया था थोड़ी सी ऑयल ताकि चपके ना। एक एक करके इस, इनको हम रख देंगे, स्टफिंग स्टीम कर लेंगे। पकते पकते पाँच से छः मिनट लग गए हैं। स्टीम हो चुके हैं, इनको हम निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा मोमोज बनके तैयार है, बिल्कुल मार्केट जैसे लग रहा है ना देखने में। इस तरह आप सब बनाएंगे ना, मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी पाएंगे। देखिए हम सबको आप सबको तोड़ के भी दिखा रहे हैं। प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। ठीक है, बाय।